हाय, मैं हूँ शहनाज। तो आए दिन कंपनियाँ नए नए गैजेट्स निकालती रहती है, अप्लायंसेस निकालती रहती है और उनके साथ यही दावा रहता है उनका कि ये हमारी लाइफ को इजी करने के लिए है, हमारे घर के लिए, किचन के लिए, मेन के लिए, वुमेन के लिए और छोटे बच्चों के लिए भी काफ़ी सारे गैजेट्स है, अप्लायंसेस है हमारे घरों के लिए। उसमें से एक है हमारा Fridge और वो काफ़ी सालों से यूज़ होते आ रहा है, ऑलमोस्ट सारे लोगों के घरों में होता है Fridge. लेकिन क्या Fridge हमारी लाइफ को सच में इजी कर रहा है या बीमारियों की तरफ ढकेल रहा है? तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अगर हम Fridge में स्टोर करते हैं और वो खाते हैं तो हमें किस तरीके से बीमारियों का सामना करना पड़ता है। सबसे पहली चीज़ है रात में गूंद के Fridge में रखा हुआ आटा। तो जब आप रात में आटा गूंद के रखते हैं Fridge में या फिर ऐसे ही सुबह के लिए, तो वो आटा फॉर्मेट होने लगता है और उसमें काफ़ी सारे बैक्टीरिया लगने लगते हैं। ये basi aate ki roti आप खाते हैं तो आपको काफ़ी बीमारियों का सामना करना पड़ेगा। जोड़ों के दर्द, कॉन्स्टिपेशन, ब्लोटिंग, हार्ट की प्रॉब्लम, ब्रेन प्रॉब्लम और भी शारीरिक प्रॉब्लम्स होते हैं। आप सोचें कि आप अपने बढ़ते बच्चों के शरीर और दिमाग के ग्रोथ के लिए किस तरह का खाना दे रहे हैं। गेहूं एक भारी अनाज है जिसको आप बासी खाते हैं तो पचता नहीं है, लेकिन अगर आप ताज़ा खाएंगे तो वो आराम से पच जाएगा। basi aate ki roti खाने से सबसे कॉमन प्रॉब्लम तो आपको पेट में दर्द और कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलेगा। basi aate ki रोटियां या बासी खाना इंसान को बड़ी बीमारियों की ओर ले जाता है। रोटियां या खाना जितना ताज़ा आप खाओगे आपको उतना ही फायदा मिलेगा। खाना बनने के तीन घंटे के अंदर खा लेना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच घंटे, लेकिन ताज़ा खाना जितना जल्दी खाया जाए उतना अच्छा। गरम रोटी वो भी ताज़े आटे की शरीर को बहुत फायदा करती है। ताज़ा आटा मतलब गूंथा हुआ भी ताज़ा होना चाहिए और प्लस वो ज़्यादा टाइम तक का पीस के नहीं रखा होना चाहिए। गेहूं अगर आप पीस लेते हैं जिस दिन से लेके पंद्रह दिन तक का आप खाओगे तो वो काफ़ी अच्छा रहता है और उसे ताज़ा कहते हैं। पंद्रह दिन के बाद वो गेहूं का आटा जो पीसा हुआ है आटा, वो भी बासी होने लगता है, अपने न्यूट्रिएंट्स को खोने लगता है। तो इसीलिए आटा कम पिसवाए और गूंथे जल्दी और फटाक से बना के गरम-गरम रोटियां खा ले। ऐसे नहीं कि रोटियां भी आप चार पाँच घंटे पुरानी होने के बाद खा रहे हैं। तो जितना ताज़ा खाना खाएंगे, जितनी ताज़ी रोटियां खाएंगे, उतना फ़ायदा दिखेगा आपको। दूसरी चीज़ ये है कि फ्रोज़न फूड जो काफ़ी दिनों महीनों Fridge में पड़ा रहता है, वो काफ़ी सारी महिलाएं जॉब पे जाने लगी है। कुछ महिलाएं तो तीन दिन चार दिन का खाना एक साथ बना देती है और वही गर्म कर करके खाते हैं। इस बासी खाने से दिन भर आलस भी होता है। अब आप कहेंगे कि हम तो ऐसा नहीं करते, पर आप उन महिलाओं में से तो नहीं जो रात में सब्जियां काट के Fridge में रखती है और सुबह सब्जी बनाती है। Fridge में ऑक्सीजन नहीं होता और तो और Fridge के अंदर ना गैस होती है, उससे खाना और खराब होता है। बाहर जो आप बर्गर, फ्राइज, स्माइली वगैरह खाते हैं वो भी फ्रोजन होता है। एक दिन दो दिन का भी नहीं, छः छः महीने का या फिर उससे भी लंबे समय तक का। उस बर्गर में जो वेज टिक्की है उसी की बात कर रही हूँ मैं। आप सोचेंगे बर्गर की टिक्की इतनी फ्रेश दिखती है, इतने महीने पुरानी होने के बाद भी ऐसा रखने के लिए उसमें कितने केमिकल या हो गए। आपको कैसा लगेगा अगर मैं आपको फ्री में छः महीने पुरानी पकी सब्जी दूँ तो आप खाएंगे? लेकिन बर्गर तो आप खरीद खरीद के खाते हैं और अपने बच्चों को भी खिलाते। कंपनियों ने इतने सारे रेडीमेड फूड निकाल दिए हैं जो हमें जल्दी मरने के लिए काफ़ी है। इंस्टेंट दाल, चावल, पराठा, रोटी, सब्जी तक सब कितने अपनी लाइफ को इजी करने के लिए इस्तेमाल तो कर रहे हैं, पर इससे उनकी लाइफ इतनी इजी हो जाती है कि बीमारियां जल्दी गले लग जाती। तीसरी चीज़ है ठंडा पानी। हमें ठंडा पानी गर्मियों में बहुत पसंद आता है। सीधा बाहर से आके एक बॉटल निकालते और गट गट पी जाते हैं। अब ज़्यादातर लोग तो प्लास्टिक की बॉटल में ही रखते हैं। एक तो Fridge का ठंडा पानी बॉडी में जाते हमारे इंटेस्टाइन, इम्यून सिस्टम, हार्ट और पूरे शरीर को नुकसान करता है। ऊपर से प्लास्टिक हमें कैंसर जैसी बीमारी से भी पीड़ित करता है। तो अगर आपकी प्यास thande pani के सिवा नहीं बुझती तो मिट्टी का घड़ा ले ले, आपकी Health को कोई नुकसान नहीं होगा बल्कि और फायदा होगा और वो पानी टेस्ट में भी अच्छा होगा। हाँ, पर घड़ा हर 24 घंटे में एक बार साफ ज़रूर करें, लेकिन साबुन से नहीं, वरना मिट्टी साबुन को सोख लेगी और फिर प्रॉब्लम बन जाएगी। मेरे गांव में मेरी दादी चाची घर में मिट्टी के बर्तन में आते थे, रात में जमने रखते थे और अगले दिन उसे खा लेते थे। ऐसा नहीं कि उसे चार पाँच दिन स्टोर करते थे, रोज बना के रोज इस्तेमाल करते थे। ज़्यादातर उस दही का मट्ठा, जिसे शहर में छाछ बोलते हैं, उसे बनाते थे और उस मट्ठे से जो मक्खन निकलता था उसे निकाल कर उसका घी बना देते थे। और उसको स्टोर करने के लिए Fridge की भी ज़रूरत नहीं होती थी और मट्ठा भी ठंडा ही लगता था विदाउट Fridge के। तीन तीन चार चार बच्चे होते थे, फिर भी वो इतने ज़्यादा एक्टिव और फिट होते थे क्योंकि खेत में काम करना, चक्की चलाना, स्वेटर बुनना, जानवरों को संभालना जैसे काम उनके दिनचर्या के हिस्से में है। ये आ, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपना घर छोड़ देकर ऐसी ज़िंदगी चुने, हाँ, लेकिन अपनी लाइफ में कुछ सही विकल्पों को चुनना बहुत ज़रूरी है। जब आप बीमार पड़ते हो तो आप बस यही कहते फिरते रहते हो कि मैं बाहर का नहीं खाती, मुझे ये बीमारी क्यों हुई, मुझे उल्टियाँ क्यों हुई, मुझे चक्कर क्यों आ रहा है, मैं इतना वीक कैसे हो गया। ज़्यादातर बीमारियों के जिम्मेदार हम खुद है और हम ऊपर वाले को भी कोसने लग जाते हैं। डिप्रेशन, स्ट्रेस, आलस, constipation, gas, bloating, heart attack, अनिद्रा और भी बहुत सारी बीमारियां कॉमन हो गई है। अगर आप 25 से 27 साल के हैं तो आप अपने माता पिता से जाकर ये सवाल पूछे कि जब मैं सात साल का था तो क्या आपने इन बीमारियों का नाम सुना था? 99% माता पिता का यही जवाब होगा, नहीं। पहले के समय में एक आदमी कमाता था और पूरा परिवार खाता था, लेकिन अभी के दौर में हम सब एक दूसरे से आगे निकलने में लगे हैं। जिसके लिए आ, काम कर रहे हैं उसी का ध्यान नहीं रख पा रहे हैं। बेशक आज के दौर में पैसे बहुत ज़रूरी है, पर हमें अपना अब और अपनी फैमिली का ध्यान भी रखना है। घर का किचन एक छोटा सा कोना नहीं है, वो पूरे घर की जान है और एक बहुत बड़ा हिस्सा है। उसे रोशन रखे, हेल्दी खाए, फ्रेश खाए, सही तरीके और सही हिसाब से खाए। Over eating and late night eating से बचे। एक और अहम बात, सही स्थिति में और सही मन से सही बर्तन के ज़रिए खाना बनाएं और खिलाएं, बीमारियां आपसे कोसों दूर रहेगी। उम्मीद है इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझने को मिला हो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching.